हाँ, hello, good morning, welcome back to one more new vlog. बरी आसात न्ही तुमी सगळीं? I hope तुमी सगळीं बरी आसतली। आनी आयज बुधवार, आज हो गया वेडनेसडे और आज जो है ना व्लॉग स्टार्ट करने में बहुत देर हो गई, ऑलमोस्ट जो है ना 11:45 होने को आए। ऐसा नहीं है कि व्लॉग स्टार्ट करने में देरी हो गई तो इसका मतलब ये नहीं है कि सुबह जो है ना हम देर से उठे। सुबह जो है ना टाइम से उठे थे 7:15 बजे। क्या होता है ना कि इन दिनों जो है ना बहुत ठंडी लगती है ना सुबह सुबह, तो सुबह उठने का भी मन नहीं करता। एक तो ज़बरदस्ती उठना पड़ता है, मतलब झाड़ू वगैरह का काम होता है ना घर में, तो उसीलिए जो है ना 7:15 बजे मैं ज़बरदस्ती उठने का जो है ना बिल्कुल भी मन नहीं था, इतनी ठंडी लग रही थी सुबह सुबह। बाद में सुबह उठकर जैसे बाहर आई ना तो इतनी ठंडी हवा चल रही थी ना बाहर की, बाहर आते ही जो है ना मुझे छींकें आने लगी, स्नीजिंग होने लगा। तो उसके वजह से मैंने दरवाज़ा मेन डोर जो है ना फिर से बंद किया और मैं अंदर जाकर बैठ गई। झाड़ू भी नहीं लगाया सुबह उठते ही, और थोड़ी देर बैठ बैठ गई और 7:30 7:45 बजे जो है ना आज मैंने झाड़ू वगैरह लगाया। और बाहर आने का मन ही नहीं कर रहा था, बहुत जो है ना ठंडा ठंडा फील हो रहा था। उसके बाद जो है ना कुछ काम करने के लिए गए तो पानी में हाथ डालने का मन नहीं होता, क्योंकि पानी तो ऑलमोस्ट ठंडा ही होता है। टैंक जो है ना पूरा ठंडा, ऐसे मतलब फ्रीज का जो वाटर होता है ना इतना ठंडा हो जाता है पानी, तो वो पानी में हाथ डालने का तो बिल्कुल भी मन नहीं करता है। तो इसी तरह से जो है ना सब काम धीरे धीरे हो जाते हैं और टाइम कब निकल जाता है पता भी नहीं चलता है। सुबह वैसे तो हमारा 9 9:30 बजे तक शावर वगैरह हो जाता था, कभी कभार देर हो गई तो 10 10:30 बजे, लेकिन इन दिनों जो है ना 10 10:30 बजे तक शावर लेने का भी मन नहीं होता, इतना ठंडा हो जाता है। तो फिलहाल तो मेरा शावर वगैरह भी हो गया, पीछे भगवान जी की पूजा भी हो गई। और जो है ना बहुत टाइम के बाद आज मैं आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वेडनेसडे है तो जाहिर सी बात है नॉनवेज रेसिपी होगी, हमारी गोवन ट्रेडिशनल डिश बोल लो, ऑथेंटिक डिश बोल लो, जो भी आप बोल लो वही जो है ना मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। कौन सी रेसिपी है वो भी बता देती हूँ। आज जो है ना मैं आप लोगों के साथ ड्राई मैकरल जो होता है ना उसकी एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आमी ताका कोंकणीन म्हणटा सुके बांगड्याची किसमूर। So in a traditional way try करतले दिवपाक तुमकां प्रॉपर। सो हितू भितर कितें चुकलें कितें कमी जास्त जालें जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगात। सो आज जो है ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ड्राई मैकरल की किस्मूर। तो वही रेसिपी जो है ना आज आप लोगों के साथ शेयर होगी। तो इसके लिए हमें चलना पड़ेगा अंदर किचन में। तो चलो पहले जो है ना फटाफट से चलते हैं अंदर किचन में और रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पे सबसे पहले लिया है ड्राई मैकरल, दो लिए हैं मैंने यहाँ पे, बड़े वाले लिए हैं। आप जो है ना ट्राई करना कि बड़े वाले ही ले सके, क्योंकि जो छोटे वाले होते हैं ना वो थोड़े से हार्ड होते हैं और उसका टेस्ट भी इतना अच्छा नहीं आता है। तो यहाँ पे मैंने बड़े वाले दो लिए हैं। इसको जो है ना अभी हमें ड्राई रोस्ट करके लेना है।
केला न्ही कॅन्सल जाता.
तो ये हो गया हमारा पैन यहाँ पे गरम। अब जो है ना हम इसको इसमें थोड़ी देर के लिए जो है ना ड्राई रोस्ट करके लेंगे, अलट पलट करके जो है ना। इसे हमें जो है ना जलाना नहीं है, सिर्फ जो है ना ड्राई रोस्ट करके लेना है। तो एक 5 से 7 मिनट के अंदर जो है ना ये ड्राई रोस्ट हो जाएंगे। सो यहाँ पे ना मैकरल हो चुका है ड्राई रोस्ट इस तरह से। और एक मैकरल जो है ना उसके यहाँ पे हमने कट करके पीसेस निकाल के ले लिए। जितना छोटा हो सके ना आप उतने छोटे पीसेस निकाल लेना है यहाँ पे। और इसे जो है ना अभी हमें करना है क्लीन। ऊपर का जो इसका स्किन होता है वो जितना निकल सकता है ना उतना निकाल लेना, और बाकी के जो है ना उसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके लेना है। यहाँ पे जो है ना इनको आज लगाया मैंने काम पे। ये आए थे किचन में, बोलने लगे कि मैं हेल्प करके देता हूँ, तो मैंने भी कहा ठीक है, हेल्प नहीं किसे नहीं चाहिए होती है ना, तो इसीलिए ऊपर इसकी स्किन निकाल कर इसे जो है ना इस तरह से कट करके लेना है। इसके लिए हमें चाकू या फिर सीजर की ज़रूरत नहीं होती है, हाथ से ही हो जाता है। हातीन न्ही वयल्यान बरें जाता कुडके हेजे, कातरीन बी कट करपाक गेले न्ही बुरशें जाता, पिसडता सगळें। सो जो कांटो आसता पळय मदीं आनी सायडीन ते कांटे काडून घेवपाचे आनी मदले जे कोपे आसता पळय न्हू तेच घेवप, मांस आसता ते सगळें।
ऐसे।
इस तरह से जो ना इसके छोटे छोटे टुकड़े करने, छोटे यानी कि ज़्यादा छोटे भी नहीं करने हैं, बाद में वो पकाते वक्त जो है ना पूरा मेल्ट होके चला जाएगा। तो यहाँ पे मेरे mackerel क्लीन करके रेडी हो चुके हैं। पीसेस जो है ना मैंने ना ज़्यादा छोटे बनाए हैं ना बड़े, मीडियम साइज़ के रखे हैं। और साइड पर मेरी सब कुछ चॉपिंग वॉपिंग हो चुकी है। यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट, 2 ग्रीन चिली, 3 मीडियम साइज़ के ओनियन बारीक चॉप करके, 2 मीडियम साइज़ के टमाटर और यहाँ पे थोड़ी सी मैंने ली है गार्लिक। और मसाले में यहाँ पे मैंने लिया है सबसे पहले यहाँ पे रेड चिली पाउडर, ये मेरा होममेड गरम मसाला है। और यहाँ पे एक मैगी क्यूब जो है ना वो मैंने नॉनवेज वाला लिया है। फिर टर्मरिक पाउडर, सॉल्ट और जीरा पाउडर। और यहाँ पे मैंने छोटा चम्मच जो है ना लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो ये सब कुछ जो है ना यहाँ पे मैंने रेडी करके रखा है। तो अब जो है ना अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले ना यहाँ पे गैस को ऑन करके एक पैन को गरम करके लेंगे। पैन जो है ना अच्छे से गर्म होने के बाद हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। यहाँ पे मैंने जो है ना लगभग 1 छोटा चम्मच इतना तेल ले लिया है। और सबसे पहले इसमें डालेंगे गार्लिक।
और गार्लिक के साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे हमारा बारीक चॉप किया हुआ ओनियन और ग्रीन चिली। इन सबको जो है ना हमें एक साथ ही इसमें डालना है। और ओनियन को जो है ना इसमें डालने के बाद हम हल्का सा कुक होने तक पकाएंगे। हमें जो है ना ओनियन को इसमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, सिर्फ जो है ना वो थोड़ा सा पिंकिश होने तक हमें इसे कुक करके लेना है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हैं हमारा ओनियन जो है ना थोड़ा सा पिंक कलर का टर्न आउट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे बारीक किया हुआ हमारा टमाटर और टमाटर को भी यहाँ इसमें अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा गलने तक हम लोग इसे कुक करके लेंगे। ओनियन और टमाटर जो है ना वो उसे हमने बारीक चॉप करके लिया है, एकदम बारीक, तो इसे कुक होने में भी जो है ना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो उसे एक बार अच्छे से मिक्स कर कर थोड़ा सा कुक करके लेंगे। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं हमारा टमाटर जो है ना वो हल्का सा गलने लगा है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी mackerel जो कि हमने कट करके लिया हुआ है। Mackerel डालने के बाद हम इसे जो है ना एक बार अच्छे से मिक्स करके लेंगे और फिर जो है ना तुरंत बाद हम डालेंगे इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और साथ ही साथ हमारे बाकी के सारे मसाले। यहाँ पे ना मैं इस प्लेट में से जो हमारी मैगी क्यूब है ना वो निकाल कर साइड में रख दूँगी, क्योंकि उसे जो है ना हम बाद में इसमें ऐड कर लेंगे। पहले जो है ना ये सारे यहाँ मसाले डालकर थोड़ा सा मिक्स करके लेते हैं और मसाले डालने के बाद जो है ना हमें इसकी फ्लेम एकदम लो पर रखनी है ताकि मसाले जो है ना इसमें कहीं जल ना जाए। तो यहाँ पे ना सारे मसाले अच्छे से मिक्स करके मैंने इसे 1-2 मिनट के लिए कुक करके लिया है। अभी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट। यहाँ पे कोकोनट जो है ना वो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। अगर आप लोगों को मेरे हस्बैंड की तरह कोकोनट किसी भी चीज़ में अच्छा नहीं लगता है ना तो आप इसकी क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं या फिर आप ना डालेंगे तो भी चलेगा। लेकिन जो भी Goan authentic डिश अगर हम बना रहे हैं ना तो उसमें कोकोनट डालना ज़रूरी है। तो उसके तुरंत बाद यहाँ पे मैंने इसमें डाल लिया है मैगी क्यूब। यहाँ पे मैंने पूरा मैगी क्यूब यूज़ नहीं किया है, हाफ ही डाला है। अब इसको अच्छे से कुक कर लेंगे और 1-2 मिनट के बाद जो है ना हमारी mackerel, Dry mackerel की किस्मूर जो है ना वो बिल्कुल बनकर तैयार है। तर तुमी कमेंट करून सांगात हितून जर हांव कितें घालपाक चुकलां जावं कितें घालपाक नाका आशिल्लें न्ही जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगात. हांव घरा कडेन अशीच करता, तुमी बी एक पावटी म्हाज्या भशेन ट्राय करून पळयात आनी सांगात मागीर की कशी जाल्या ती.
दोपहर का खाना जो है ना वो ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो चुका है। सिर्फ जो है ना चावल मेरे उबल रहे हैं तो उनका पानी छान के लेना है। और आज जो आप लोगों के साथ मैंने रेसिपी शेयर की ना, वो आप लोग घर पर एक बार ज़रूर से ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना कि कैसे बने हैं। और अगर आप लोग पहले से ये रेसिपी जानते हैं, अगर आप लोगों को भी ये जो डिश है ना Dry mackerel की किस्म मेरी तरह आप लोगों को भी बहुत पसंद आती है तो ज़रूर से बताना, क्योंकि मुझे तो जो है ना ये बहुत ही पसंद आती है। Dry mackerel हो गया या फिर ड्राई प्रॉन्स हो गया, कुछ भी हो, या फिर जो तीसरे आते हैं ना हमारे उसकी भी, मुझे जो है ना kismur किसी भी तरीके की बना लो, मुझे बहुत पसंद आती है। तो चलो चावल जो है ना ऑलमोस्ट मेरा बन चुका है, तो उसका पानी वगैरह छान के लेते हैं और फिर खाएंगे अपना खाना। और टाइम जो है ना अभी 1:15 हो चुका है, ये यहाँ पे आराम कर रहे हैं और टाइम जो है ना 1:15 हो चुका है। और ये यहाँ पे मेरा राइस, आज जो है ना रेड राइस बनाया है उकड़े दाना शीत, तो इसका जो है ना पानी में छान के लेती हूँ। कुकर में मैंने बॉईल किया था, अभी जो है ना इसे पानी में डालकर थोड़ा सा और पका रही हूँ क्योंकि उतना पका नहीं था। थोड़ा सा और एक उबाल आने के बाद इसका जो है ना पानी छान के लेंगे और उसके बाद हम करेंगे अपना लंच। दोपहर के ना अभी बज रहे 2:45 और हमारा लंच वगैरह जो है ना सब कुछ कंप्लीट हो चुका है।
कडक मेल वयता आपल्याकच
और हम लोग जो है ना यहाँ पे बाहर बैठे थे। सुबह से जो है ना इतनी तेज़ी से हवा चल रही है ना, धूल उड़ रही है, लेकिन जो है ना हवा से मतलब अंदर मन ही नहीं लग रहा है कि बाहर जो है ना बहुत ही अच्छी हवा चल रही है ना।
मागीर कितें सांगतालो पयता कितें प्रॉब्लम वचोन दिता म्हणटा.
तो इनको देखो यहाँ पे
आतां आयकना
बैठकर बात करें। और ये जो फ्लैग है ना वो कार पे लगाया था ना, वो फ्लैग निकाल के यहाँ पे रख दिया है, तो उसे ऐसे ही रखा है, बाद में निकाल लेंगे।
विचार ते आसता पळय ताका ना रे
और मैं थी अंदर जो है ना कल के ब्रेकफास्ट के लिए तैयारी कर रही थी। कल ब्रेकफास्ट में जो है ना मैं बनाने वाली इडली, तो उसी के लिए जो है ना दाल वगैरह मैं सोक होने के लिए रख रही थी। तो चलो चलते हैं अंदर और वो जो काम है ना वो कंप्लीट कर लेते हैं। दाल वगैरह जो है ना मैंने वॉश करके रखी है, सोक होने के लिए पानी वगैरह डाल के रख दिया है। और कल जो है ना ब्रेकफास्ट में बनने वाली रवा इडली। एक्चुअली हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं ना कि उड़द दाल के साथ जो है ना चावल सोक करते थे, क्योंकि उससे जो है ना इडली और डोसा दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं ना।
एक्झॅक्टली एक्झॅक्टली हय हय हय
लेकिन अभी जो है ना मेरे पास इडली रवा ला के रखा हुआ था, तो वो बहुत टाइम हो गया, एक्चुअली इसे 2-2.5 महीने हो गए लाकर जो है ना ऐसे ही रखा हुआ था, उसका बनाना कभी हुआ ही नहीं।
ती सेल्फी सायडीक काय वयर सायडी वयर
लास्ट टाइम मैंने एक बार निकाला था तो इन्होंने कहा कि नहीं रवा मत डालो और राइस डालो करके, क्योंकि इनको जो है ना वो फूगी पोड़े जो होते हैं ना वो बहुत पसंद है।
आनी आनी खंय येता दोन्ही सेम
लेकिन बहुत टाइम हो गया, इसीलिए जो है ना अभी मैंने इनसे बोला कि नहीं कल जो है ना बना ही लेते हैं, बाद में वो ऐसे रखे रखे ख़राब हो जाएगा ना करके। तो अभी जो है ना उसे मैंने सोक होने के लिए रख दिया है, रवा और उड़द दाल। दिखाती हूँ आप लोगों को किचन में चलकर। तो ये देखिए यहाँ पर ये रही दाल, जिसे मैंने वॉश करके डाल दिया है सोक होने के लिए। रात तक जो है ना ये सोक हो जाएगी। और ये यहाँ पे इसमें रवा, इसको भी मैंने साफ़ कर लिया है।
ताकि ये अच्छे से सोक हो जाए। और इस वाले ग्लास से जो है ना मैंने क्वांटिटी ली थी। और ये सब कुछ जो है ना रवा मुझसे पैकेट जो है ना गिर गया तो सब कुछ भी कर गया। अभी जस्ट जो है ना खाना वगैरह खा के किचन क्लीन कर ही लिया था, फिर से ये काम हो गया। अभी इसे जो है ना क्लीन करके लेती हूँ और इन्हें ढककर जो है ना यहाँ पे साइड में रख देते हैं। क्लीन उसे भी मैंने ढककर रख दिया है। अब चलते हैं बाहर, देखते हैं क्या कर रहे हैं। फ़ोन पर बात करते करते शायद कहीं चले गए होंगे। यहाँ पे बैठे थे ना, लगता है सीधा टेरेस पर ही चले गए बात करते करते। और आज जो है ना बाहर बहुत ही अच्छी हवा चल रही है, सुबह से हवा जो है ना बहुत ही अच्छी चल रही। तो मैं जो है ना खाना वगैरह खा कर सब काम निपटा कर यहीं पे बैठी थी। तो चलो यहीं पे जो है ना थोड़ी देर बैठते हैं और फिर जो है ना बाद में मिलते हैं। गुड इवनिंग। दोपहर के बाद से जो है ना डायरेक्टली अब हम मिल रहे हैं शाम को 7:15 बजे। शाम के जो है ना 7:15 बज चुके हैं। दोपहर को जो है ना लास्ट मैंने शूट किया था, जो मैंने सब कुछ सोक होने के लिए रख दिया था ना, उसके बाद जो है ना कुछ भी शूट नहीं किया। घर पे थे, थोड़े बहुत काम थे, वो सब कुछ किया, लेकिन शूट कुछ भी नहीं किया। तो जो मैंने दोपहर को सोक करने के लिए रख दिया था ना उड़द की दाल और रवा, उसको जो है ना अभी हमें ग्राइंड करके उसकी पेस्ट बनाकर उसको मिक्स करके रखना है। पहले जो है ना हम लोग उसे ग्राइंड करके लेते हैं। एक्चुअली एवरी टाइम क्या होता था ना कि जब भी मुझे ऐसे कुछ करना होता था ना, इडली या फिर डोसा वगैरह, तो मैं रात को देर से मतलब 10 बजे तक जो है ना इसे ग्राइंड करती थी सोने के टाइम और उसे मिक्स करके रख देती थी। लेकिन आज जो है ना जल्दी ग्राइंड इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि ठंडी का मौसम है ना, तो उसे जो है ना जितनी ज़्यादा देर मिक्स करके रखोगे ना उतने अच्छा जो है ना वो फॉर्मेंट होगा। तो इसीलिए इसे जो है ना आज जल्दी ग्राइंड करके मिक्स करके रख देंगे। देखते हैं, मुझे जो है ना डाउट है कि इतनी जल्दी किया ना, 7 साढ़े 7 बजे भी किया ना, तो मुझे डाउट है कि फॉर्मेंट होगा या नहीं होगा। देखते हैं कल सुबह क्या होता है। पहले जो है ना इसे ग्राइंड करके मिक्स करके रख लेते हैं। तो ये देखो, ये यहाँ पे रवा, इडली रवा और यहाँ पे उड़द दाल अच्छे से जो है ना ये हो चुकी है, मतलब सोक हो चुके हैं। इसे तो हमें ग्राइंड नहीं करना है, सिर्फ जो है ना उड़द दाल इसे ही ग्राइंड करके लेना है। इसे मैंने अच्छे से धोकर वगैरह रख लिया था ना, तो अभी जो है ना इसे एक बार पानी से निकाल लेते हैं और फिर जो है ना इसे हम ग्राइंड करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये ना अच्छे से सोक हो चुकी है, देखो।
तो इसे जो है ना मैं अभी एक बार पानी से निकाल लेती हूँ और फिर जो है ना थोड़ा सा पानी डालकर ठीक सा जो है ना इसका एक पेस्ट बना कर लूँगी। तो ये देखो यहाँ पे जो है ना इसे मैंने एक नहीं दो बार जो है ना फिर से अच्छे पानी से धोकर साफ कर लिया है। अब हम इसमें मिक्सर जार में इसको करेंगे ट्रांसफ़र। एक बार में जो है ना ये नहीं होगी, इसे हमें दो बार तो करना ही पड़ेगा, मतलब दो बार जो है ना इसे मिक्सर में डालना पड़ेगा। एक बार जो है ना मैंने इसमें डाल दिया है, पहले इसका पेस्ट बना कर लेंगे, फिर जो है ना इसको डालेंगे मिक्सर जार में। तो इसे रख देते हैं साइड में, लेंगे थोड़ा सा पानी, अगर ज़रूरत पड़ी तो वापस थोड़ा सा डालेंगे, नहीं तो इतने पानी से शायद हो जाएगा। तो इसे जो है ना अभी ग्राइंड करके लेते हैं। तो मेरा पहला साइड जो है ना वो बनकर रेडी हो चुका है। मतलब जो है ना एकदम फाइन सी पेस्ट मैंने यहाँ पे बना के ले ली है। अभी जो है ना इसको एक पतीले में ट्रांसफ़र करते हैं पहले। इसका थिकनेस और जो है ना एकदम फाइन सी पेस्ट मैंने बना ली है यहाँ पे। तो यहाँ पे मेरा उड़द दाल का जो बैटर है ना ग्राइंड करके वो रेडी हो चुका है। इसमें जो है ना मैंने अलग से कोई पानी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। सो इस तरह से जो है ना ये बैटर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे रवा जो कि हमने सोक करने के लिए रखा था, इडली रवा। इसके ऊपर जो भी एक्स्ट्रा का पानी वगैरह था ना वो मैंने निकाल लिया है और खाली रवा जो है ना अब मैं इसमें डालूंगी। इडली रवा जो मैंने सोक किया था और उड़द की दाल जो कि मैंने सोक करके ग्राइंड करके ली है, तो इसे जो है ना यहीं पे रख देंगे। मैंने ना बैटर को मिक्स करके रख दिया है फर्मेंट होने के लिए। अब देखते हैं कल तक जो है ना क्या कैसे फर्मेंट हो जाता है या फिर वैसे ही रह जाता है, क्योंकि ठंडी जो है ना इन दिनों बहुत ही हो रही है। तो सुबह तो बहुत ही कड़कती जो है ना ठंडी हो रही है, तो इसीलिए फर्मेंटेशन का कुछ गारंटी <laughs> मुझे तो नहीं लग रहा है। देखते हैं कल तक क्या कैसे होता है। जो भी होगा आप लोगों के साथ कल ज़रूर से शेयर होगा। और अभी जो है ना डिनर की मुझे थोड़ी बहुत प्रिपरेशन वगैरह करनी है, तो मैं जो है ना वो सब देख लेती हूँ। और इसी के साथ आज का जो ये छोटा सा व्लॉग है ना इसे यही पे एंड करती हूँ। और कल फिर मिलने आती हूँ आप लोगों से एक और नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए thank you for watching, bye bye. अभी जो है ना ये बाय बाय बोलने के लिए है नहीं, बाहर फ़ोन पे बात करें तो इनकी तरफ से भी मैं ही बाय बोल देती हूँ। तो चलो कल फिर मिलते हैं शाम को एक और नए व्लॉग के साथ।